Hello students, let's see this question. Here we have defined the following term. First है बेटा line segment. Line segment क्या होती है? Part of line, part of line which has two end point. जिसके क्या होते हैं बेटा? दो एंड पॉइंट्स होते हैं। ठीक है, यहीं पे बात करें बेटा रे की, तो ये भी एक पार्ट ऑफ लाइन है, बट इसका क्या होता है? सिर्फ एक ही एंड पॉइंट होता है, which has one only one end point. इसको तभी हम बेटा दूसरे डायरेक्शन में कितना भी एक्सटेंड कर सकते हैं। इंटरसेक्टिंग लाइंस जो होती हैं बेटा एक पॉइंट पे मीट करती हैं। If two line have one point in common. Parallel line बेटा जो कभी भी मीट नहीं करती, विच नेवर और do not intersect each other at any point. ठीक है बेटा, क्लियर है ना ये सारी चीजें? ठीक है, अब आगे देखते हैं कॉन्करेंट लाइन। अगर बेटा दो या दो से ज्यादा, if two or more lines passes through, pass through a common point, through a common point. ठीक है, दो या बेटा दो से ज्यादा लाइन, ठीक है, ये सब क्या हो गई? कॉन्करेंट, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं? एक ही पॉइंट पे मीट कर रहे हैं। Collinear points बेटा क्या होते हैं? Collinear points की अगर हम बात करें वो सेम लाइन में होते हैं, जैसे ये तीनों हैं ए बी सी, है ना। If three or more point, more points lie on the same straight line, तो बेटा इनको हम क्या बोल देंगे? ये हमारे क्या हो जाएँगे बेटा? क्या हो गया बेटा? ये हमारे Collinear पॉइंट। अगर आप यहाँ से देखोगे तो ये क्या हो गए? ये, ये, ये क्या हो गए हमारे? Collinear पॉइंट हो गए। अगर आप डिस्टेंस पे देखोगे ना A B plus B C, तो ये क्या आता है? इक्वल आता है। A B plus B C किसके इक्वल होता है बेटा? ए सी के इक्वल होता है। ठीक है, क्लियर है ना ये वाली चीज? अब बेटा हम बात करते हैं प्लेन की। ये क्या होता है हमारा? टू डी सरफेस की बात करें, टू डी या फिर फ्लैट सरफेस। ठीक है, क्लियर है बेटा ये सारी चीजें? सारे ही हमने पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया यहाँ पे। ठीक है, I hope this is clear to you. Thank you.